सभी पशुपालक भाइयों को सुरेंद्र सनसनीवाल की तरफ से नमस्कार। आज का वीडियो देखो जी, बहुत सारे वीडियो एचएसबी के आपने लगभग अब तक मेरे ख्याल से 20, 25 या 30 वीडियो आप भाई देख चुके होंगे, लेकिन आज का वीडियो जो है हिसार स्पर्म बायोटेक से लेके आ रहे हैं और अब तक के जितने भी वीडियो हमने डाले हैं सबसे स्पेशल वीडियो ये है हमारी। और जितने भी भाई मेरे साथ जुड़े हुए हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो के लास्ट तक जुड़े रहें, क्योंकि आज की वीडियो में हम अपने जितने भी बुल हैं, चाहे वो कम रेट का है या ज़्यादा रेट का है, सब बुलों के रेट जो है इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। और रेट बताने का रीज़न क्या है, काफ़ी सारे भाइयों के जो कमेंट्स आ रहे थे कि जी रेट बताइए, रेट बता बताइए, क्योंकि बहुत सारी वीडियो में मैं बोलता रहता था कि जी जायज़ रेट है हमारे, जायज़ रेट है, लेकिन रेट जो है वो वीडियो के माध्यम से नहीं आ रहे थे। तो आज उस चीज़ से हम एक किस्म से आप भाइयों के सामने जो काम आप भाइयों के लिए ही किया था, serve the farmer serve the nation जो हमारी टैगलाइन है, इस सीमन स्टेशन की, इस कंपनी की जो टैगलाइन है, उसी को आगे ले जाते हुए आज सभी बुलों के जो है मैं आप भाइयों को रेट बताऊंगा। तो आज की वीडियो शुरू करूं उससे पहले मैं आपको एक छोटी सी बात और बताना चाहूँगा कि जो भाई हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आज जो मैं रेट आपको बताऊंगा उसमें आप कम से कम भी 250 से लेके 300 रुपये तक एआईटी जो अपना है, जो एआई करने वाला डॉक्टर है, उसको ऐड करके दें, क्योंकि जो रेट जैसे कि कोई बुल हम 100 रुपये में बेच रहे हैं और कोई डॉक्टर जब आता है आप उसको बोल देते हो कि जी 100 रुपये में एचएसबी का ये सीमन है, तो आप 100 रुपये और ऊपर ले लो। महंगाई का ज़माना है, 100 रुपये में आजकल किसी का काम नहीं चलता। तो एआईटी पूरे दिन में थोड़ी सी ही तो प्रैक्टिस कर सकता है, थोड़ी एआई कर सकता है, तो आप एआईटी के कम से कम भी ढाई सौ तीन सौ रुपये, दो सौ पचास से लेके तीन सौ रुपये आप एक एआई के अपने जो बीज जिस जो मैं आज आपको रेट बताऊंगा उससे ऊपर ज़रूर दें। उसका एक कारण मैं और भी बताता हूं आपको। अगर आप दो सौ तीन सौ रुपये उसको ढाई सौ तीन सौ रुपये ज़्यादा देते हैं, एक नकली बीज रखवाने की जगह आपकी भैंस को, आपकी गाय को असली बीज रखा जाएगा और वो असली बीज जब आज से तीन साल के बाद, चार साल के बाद जब आपके घर पे कटड़ी दूध देगी या जब बच्चा आएगा तो वो उसमें आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। एक नकली बीज रखने की बजाय अगर आप जो पशुपालक भाई मेरे साथ जुड़े हुए हैं, अगर वो अपने डॉक्टरों को सपोर्ट करेंगे ना, तो वो भी जो नकली सीमन की जो चेन चली हुई है उसको वो खुद तोड़ देंगे, क्योंकि जब उनको एक ठीक ठाक पैसा मिलेगा एआई करने का तो वो उससे कोताही नहीं बरतेंगे। तो अभी मैं बताना चाहूँगा, बात आ गई जी एआईटी की भी, और बहुत सारे हमारे बुल ऐसे हैं अभी जो फ़िलहाल की बात करूँ मैं तो हमने इन बुलों के रेट में भी फेरबदल किया है। ये वीडियो मैं आज दो नवंबर के दिन जो है शूट कर रहा हूँ और आज की वीडियो से पहले कई बुलों के रेट हमारे थोड़े बहुत बुलों के कम भी थे, थोड़े बहुत बुलों के ज़्यादा भी थे। तो सभी बुलों का रेट जो है मैं आपको बताऊंगा, उसमें थोड़ा बहुत हमने फेरबदल किया है। और फेरबदल जहां किया है वो ज़रूरी था। उसका रीज़न ये था कि कई बुल जो हमने दो चार बुलों का रेट हमने कम किया है वो जल्दी से जल्दी किसान भाइयों तक पहुंचे और वो पीटी बुल बने, प्रोजनी टेस्टेड बुल बने बने, क्योंकि सारे के सारे बुल छोटे से लेके बड़ा जो हमारा बुल है वो हमने बहुत ही छांट के लिया है। आप भाई जो विश्वास करते हैं मेरे ऊपर और इतना सपोर्ट करते हैं, सबको पता है कि एचएसबी के farm के अंदर उसी बुल की एंट्री होती है जो बहुत बढ़िया हो, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा भाइयों तक ये पहुँचे, ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी से जल्दी प्रोजनी टेस्टेड बने, इस कारण से जो है ये चीज़ फील्ड में हम लेके जा रहे हैं। तो अभी एक एक बुल के बारे में मैं आपको बताऊंगा और सबके रेट भी अलग अलग बताऊंगा। एक बात और छोटी सी मैं आप भाइयों के सामने ये बताना चाहता हूँ, जो मैं आज आपको रेट बता रहा हूँ ना, ये सारे के सारे रेट चाहे आप एचएसबी सीमन स्टेशन से सीमन खरीदें, चाहे आप हमारे जो सप्लायर भाई हैं उनसे सीमन खरीदें, डिस्ट्रीब्यूटर से खरीदें, ये रेट केवल डॉक्टरों के लिए हैं। जो मैंने शुरू में ये जो बात क्लियर कर दी है कि आप कम से कम भी 250 से लेके 300 रुपये हर बुल के साथ आप उसमें ऐड करें। उसमें जैसे कि सौ रुपये का बुल जो हमारा है उसके एक डॉक्टर को, एआईटी को कम से कम चार सौ रुपये आप ज़रूर दें, और ताकि उसका भी काम चले। और जहां आप एचएसबी से ख़रीदोगे या डिस्ट्रीब्यूटर से ख़रीदोगे, ये काउंटर रेट हमारा है जो मैं आपको बता रहा हूँ। और ऐसा रेट है कि आप आज सुन के भी वो चक्के रह जाओगे। और ये मैं रेट वीडियो में काफ़ी सारी वीडियो पहले डाल चुका हूँ, लेकिन उन वीडियो में वेट मैं रेट मैं इसलिए नहीं बता रहा था क्योंकि मैं सोच रहा था चलो सबका काम चलता रहे, लेकिन एक एक ये जो है ना ब्लैक मार्केटिंग, उसने बिल्कुल हद ही कर दी। कोई बुल हम बिल्कुल जायज़ रेट में दे रहे हैं और वो एक किसान को आगे जाके कम से कम भी 10-20 गुना ज़्यादा लग रहा है उसकी रेट। तो ये जो ब्लैक मार्केटिंग थी उसको ख़त्म करने के लिए और ज़्यादा से ज़्यादा किसानों तक इस चीज़ को पहुंचाने के लिए, किसानों के हाथ में पहुंचाने के लिए ये मैं जो है रेट आप भाइयों को बता रहा हूँ। अभी मैं बताना चाहूँगा आप भाइयों को कि जितने भी हमारे डिस्ट्रीब्यूटर के नंबर इस वीडियो में चल रहे हैं, तो जितने भी पशुपालक भाई हमारे साथ जुड़े हुए हैं वो उन नंबरों पे कॉल करें और उन नंबरों पे कॉल करके वो ये जो मैं रेट बताऊंगा उस रेट के सीमन आप ले सकते हैं। कोई भाई अगर एचएसबी से एचएसबी में हिसार स्पर्म बायोटेक में भी आता है तो वो भाई भी हमने कभी खाली नहीं मोड़ा है और उसको भी हमने सीमन दिया है। और जो डिस्ट्रीब्यूटर हैं वो भी जो रेट मैं आज बताऊंगा उसी रेट पे आपको सीमन जो है वो उपलब्ध कराएंगे। अभी जो पशुपालक भाई मेरे साथ जुड़े हुए हैं, मैं बताना चाहूँगा आप भाइयों को सभी बुलों के रेट। सबसे पहले हमारा सबसे main bull progeny tested bull है, जिसकी बहुत सारी कटड़ियाँ मान के चले आप 12 से 15 किलो दूध वाली भैंसों की कटड़ियाँ 18 से 27 किलो दूध तक दे चुकी हैं। ये बुल जो हमारा है शेरे हिंदुस्तान, इसका सीमन हम अपने काउंटर से या अपने डिस्ट्रीब्यूटर को एक डॉक्टर के लिए पाँच सौ रुपये में उपलब्ध करवा रहे हैं। इसके बाद आ गया जी अपना दो नंबर पे जो बुल है नीली नस्ल का, जो पाकिस्तान से एक किस्म से मैं ये कह सकता हूँ कि प्योर पाकिस्तान की ब्लड लाइन है। इसका भी मैं आपको रेट बताता हूँ। उससे पहले बता दूँ, जो पाँच सौ रुपये का सीमन हम शेरे हिंदुस्तान का दे रहे हैं, उसकी लगभग आठ सौ रुपये में एआई जो है किसान को हो जाएगी। अभी आ जाते हैं जी जट के ऊपर। इसका फादर जो है वो सहनसा, जो कि बादल साहब के farm पे आया, बयालीस सौ कुछ लीटर उसके फादर का दूध और लगभग पैंतालीस सौ लीटर जो इसका फादर है सहनसा, उसके फादर का दूध पैंतालीस सौ किलो। और इसकी माँ की बात करूं, इंडिया में उसका नाम बाघ है और पाकिस्तान में उसकी माँ का माँ, उसकी माँ की माँ का नाम भी बाघ है। तो दो बाघ का एक किस्म से ये निकला हुआ। जो पाकिस्तान में बाघ थी वो 2012 की लाहौर चैंपियन 31 किलो 500 ग्राम दूध दे के शौकत डोगर जी के farm पे थी। और इंडिया में जो इसकी माँ ने दूध दिया है वो लगभग साढ़े पच्चीस किलो के आसपास। जब पाकिस्तान से आई और तीन महीने दिल्ली रही तो दिल्ली में भी जो रुक के इसकी माँ ने दूध जो है लगभग साढ़े पच्चीस किलो के आसपास दिया है। बादल साहब के farm पे भी दिया है। प्योर पाकिस्तान की ब्लड लाइन है। पंजाब के पशुपालक भाई जो नीली रावी पे ब्रीडिंग करते हैं उनके लिए एक तोहफा है, बिल्कुल जायज़ कीमत पे। इसका जो सीमन है हम किसान भाइयों को मात्र दो सौ रुपये का जो है, डॉक्टर भाइयों को मात्र दो सौ रुपये का प्रोवाइड कर रहे हैं और इसकी एआई आपके घर में पाँच सौ रुपये में हो जाएगी। आगे आ गया जी अपना नवाब, और ये वो बुल है जी जिसने मान के चलो जहां कहीं भी खड़ा रहा है, एक पशुपालक का सर कभी नहीं झुकने दिया है। इसकी माँ सरस्वती वर्ल्ड चैंपियन 33 किलो 131 ग्राम, फादर बहुत अच्छा जो है गांव का बुल, उसका ये बेटा है। और इसका भी कीमत जो हमने वो है मात्र दो सौ रुपये रखी है और इसकी ये किसान के घर पे पाँच सौ रुपये के लगभग हो जाएगी। दो सौ रुपये आप डॉक्टर को सीमन का रेट हो गया और पाँच सौ रुपये में जो है एक किसान के घर एआई हो जाएगी। ये वो बुल हैं, मैं बताना चाहूँगा जट का भी सीमन काफ़ी महंगे रेट में बिकता था और नवाब के भी बताना चाहूँगा एक स्ट्रो आप भाइयों को मात्र छः सौ रुपये में मिलता था इसका स्ट्रो, और आज पाँच सौ रुपये में इसकी एआई एक किसान के घर पे होगी। इससे आगे आ जाते हैं जी, जो मैं रेट बता रहा हूँ ना, जो मैं बात कर रहा हूँ कि सर्व the farmer serve the nation, ये वो रेट हैं जो एक किस्म से इस लाइन में अगर कोई भाई अच्छी ब्रीडिंग करता है, अच्छा बीज का चुनाव करता है, तो सीधा मैं कहूँगा 10 किलो से बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट जो है वो बुलों में रहेगा। ये आ गया जी बुलेट एम ट्वेंटी नाइन का बेटा जयसिंह भाई के घर पैदा हुआ, माँ इसकी गंगा, सताईस अट्ठाईस किलो दूध की। और इसकी कीमत मैं बताना चाहूँगा, आगे इस कैटेगरी के हमारे लगभग चार बुल हैं जिनकी कीमत हमने रखी है जी मात्र सौ रुपये। और इस बुल की जो एआई है वो चार सौ रुपये के आसपास जो है एआई, इसकी एआई जो है, जो बीज रखने की प्रक्रिया है वो एक किसान के घर एक डॉक्टर कर देगा मात्र चार सौ रुपये में। अभी मैं बता रहा था जी आप भाइयों को कि इस कैटेगरी में हमारे चार बुल हैं। एक बुलेट आ गया जी, एक बेताब आ गया। बेताब के बारे में बताऊं, गंगा का लाडो का बेटा ये रमेश दानसूवाली का, और इसका फादर सम्राट थे मुकेरिया। इसका कीमत, इसका सीमन भी, इन बुलों के सीमन जो मैं आपको बता रहा हूँ लगभग लगभग चार सौ रुपये में सीमन इन बुलों का एक डॉक्टर को मिलता था, जो आज हम मात्र सौ रुपये में दे रहे हैं। और एआई जितने में सीमन मिलता था डॉक्टर को, उतने में आज एक किसान के घर एआई हो जाएगी चार सौ रुपये में। बेताब का भी सौ रुपये रेट है। इससे आगे आ गया जी धन्ना, इसका भी जो कीमत हमने रखी है वो मात्र सौ रुपये रखी है। इसकी भी एआई जहां ये चार सौ का, साढ़े तीन सौ का, तीन सौ का बिकता था, आज चार सौ रुपये में इस बुल की भी एआई हो जाएगी। इधर आ गया शेरे पंजाब सत्तर पाँच सौ सत्तर का बेटा, इसकी भी एआई जो है चार सौ रुपये में हो जाएगी, सौ रुपये हमने रेट रखा है। इससे आगे जो बुल हमारे आगे, उसके बारे में मैं बताना चाहूँगा। इस कैटेगरी में हमारे लगभग तीन चार बुल हैं, जिसमें सबसे पहले इधर खड़ा है जी थानेदार। इस कैटेगरी में जो हमारे बुल हैं वो थानेदार आ गया, और उसके बाद आ गया जी केसरिया, जो हमारा साहिवाल का सबसे मेन बुल है। एक इसमें आ गया जी भीमा, जो शेरू का बेटा है और माँ बहुत अच्छी है। एक इसमें आ गया जी गब्बर, जिसकी माँ का दूध लगभग पच्चीस किलो है और फादर उसका कोहिनूर है। तो ये बुल जो हमारे आगे, इनकी कीमत हमने रखी है जी मात्र पचास रुपये। और ये जो कीमत है ये एक डॉक्टर के लिए है। अगर एआई की बात करें तो इन पचास रुपये वाले बुलों की एक जो कैटेगरी है, इसकी एआई मात्र तीन सौ से साढ़े तीन सौ रुपये में एक किसान के घर पे हो जाएगी, जिसमें हमने चार बुल रखे हैं, गब्बर, भीमा, थानेदार, केसरियो। उसके बाद जितने भी हमारे बुल आ गए ना जी, ए मान के चलो आज हमारे पास चालीस पैंतालीस बुल जो हैं वो सीमन पे हैं। इस इन बुलों को छोड़ के जो इस कैटेगरी में आए, मैं बता भी देता हूं आपको, लगभग आगे जी इस कैटेगरी तक बारह बुल, बारह बुलों को छोड़ के जितने भी हमारे बुल हैं या नए भी ऐड हो रहे हैं, सभी के सभी बुलों का सीमन मात्र चालीस रुपये में हम एक डॉक्टर को उपलब्ध करवा रहे हैं। और उसकी एआई लगभग तीन सौ रुपये की रेंज में, तीन सौ से पचास रुपये ऊपर भी जा सकते हैं। और अगर कोई किसान भाई के जानकार है डॉक्टर या कोई अच्छा काम करता है, ज़्यादा एआई करता है, तो वो लगभग ढाई सौ से साढ़े तीन सौ रुपये ये कैटेगरी हमने रखी है तीन चार, और बिल्कुल जायज़ कीमत पे। अभी आप जो भाई मेरे साथ जुड़े हुए हैं इस वीडियो के माध्यम से देख रहे हैं, आप इस बारे में कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताएं कि ये जो रेट हमने रखा है ये कैसा है। पहले मार्केट में देखो जी बहुत महंगे महंगे इन्हीं बुलों के, जैसा कि मैंने बताया नवाब 600 में बिकता था, बाकी बुल कोई 300 में, साढ़े तीन सौ में, 400 में बिकते थे। आज मात्र डॉक्टर को सौ रुपये में ये हमारे बुल जा रहे हैं। तो कमेंट्स करके ज़रूर बताना। वीडियो इतनी इन्फॉर्मेटिव है।
इतनी काम आने वाली है किसान भाइयों को कि आप एक किस्म से ये जो हम सीमन स्टेशन शुरू किया था ना, ये एक किसान के हित के लिए ही हमने शुरू किया था। ये रेट जब जाएंगे फील्ड में और जब आप भाइयों को पता चलेगा कि इस रेट में एचएसबी पे सीमन जो है वो मिल रहा है, तो मैं कहूँगा सारा देश जो है एचएसबी की तरफ भाग खड़ा होगा। जितने भी हमारे डिस्ट्रीब्यूटर के नंबर हैं, पहले जिस रेट में भी सीमन गया हो आप उस बात को छोड़ दें और अभी फ़िलहाल जितने भी हमारे डिस्ट्रीब्यूटर हैं उन डिस्ट्रीब्यूटरों को फ़ोन करें और उनसे सीमन लें, या फिर कोई एचएसबी के सीमन स्टेशन पे आके सीमन लेना चाहता है तो वो भी सीमन ले सकता है। पूरे देश में जो है लगभग धीरे धीरे हम सप्लाई दे रहे हैं और ये वो कीमत है, ये वो रेट है। अगर एक किसान को दो बार भी एआई करवानी पड़ेगी, तीन बार भी एआई करवानी पड़ेगी या चार बार भी एआई करवानी पड़ेगी तो जो है उसको दुख नहीं होगा, उसको दर्द नहीं होगा। पहले जो मार, ब्लैक मार्केटिंग चल रही थी, वो ब्लैक मार्केटिंग चाहे हमारा कोई डिस्ट्रीब्यूटर कर रहा हो या कोई हमारा डॉक्टर कर रहा हो, लेकिन आगे से ये जब ये वीडियो आप देखोगे तो ये ब्लैक मार्केटिंग बिल्कुल बंद हो जाएगी। फिर बताना चाहूँगा, जिस किसान भाई के घर पे कोई भी डॉक्टर एआई करने आए तो आप वो उस डॉक्टर से एआईटी से स्ट्रो ज़रूर लें। एक यूनिक चीज़ हमारे पास है कि डबल प्रिंटेड स्ट्रो है, बार कोड चारों तरफ रोटेट हो रहा है। इस चीज़ की आज डुप्लीकेसी नहीं है। जब तक डुप्लीकेसी आएगी तब तक मैं कुछ ना कुछ आपको कोई और नया रास्ता भी बता दूंगा। फिलहाल अगले साल दो साल तक ऐसा नहीं लग रहा है कि इसकी डुप्लीकेसी आएगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा जो पशुपालक भाई हैं इस चीज़ का फ़ायदा उठाइए और अपने घर पे नस्ल सुधार के लिए एचएसबी के सीमन यूज कीजिए। फिर मैं बताना चाहूँगा जो भाई नए जुड़े हैं, हमारा केवल murrah पे ध्यान नहीं है। नीली के हम दो बुल लेके आए हैं, वो बहुत ही बेस्ट हैं। नीली की बात आई तो इसमें एक पारस जो हमारा बुल है वो हम अस्सी रुपये में जो है एक डॉक्टर को दे रहे हैं और उसकी एआई भी आप तीन सौ रुपये ढाई सौ रुपये ऐड करके करवा सकते हैं, लगभग साढ़े तीन सौ और चार सौ रुपये की रेंज में। तो बहुत ही जायज़ कीमत हमने सभी बुलों की रखी है। वो बात फिर बीच में रहेगी, चाहे हमने नीली के लिए हों, चाहे थार पारकर लिए हों, चाहे साहिवाल लिए हों, चाहे कोई और ब्रीड ली हो, एच एफ जर्सी, सभी के सभी आज की डेट में जो भी इंडिया में बेस्ट चीज़ हमें मिल रही थी, रेट की तरफ हमने कभी भी नहीं देखा। आप जो भाई वीडियो देख रहे हैं लगभग जानते हैं, जो सीमन बैंक वाले हैं, जो सरकारी संस्थाएं हैं, वो लगभग लगभग पचास हज़ार रुपये तक उनकी जो है कीमत, जो एक बुल की जो देने की क्षमता है वो लगभग पचास हज़ार रुपये है। लेकिन आप जो भाई मेरे साथ जुड़े हुए हैं सारे भाई जानते हैं कि हमने कितनी महंगी महंगी कीमत दे के ये बुल खरीदे हैं और इन बुलों का आप फ़ायदा उठाइए। एक किसान तक ये चीज़ पहुँचे, और किसान को ही इस चीज़ का फ़ायदा मिले, मेरी यही कोशिश है। तो जितने भी भाई जुड़े हैं वो इस वीडियो को, मैं कहूँगा आज की इस वीडियो को जितने भी व्हाट्सएप के ग्रुप हैं, जितने भी फेसबुक के ग्रुप हैं, या आप व्हाट्सएप पे स्टेटस लगाइए, Instagram पे स्टेटस लगाइए और इस वीडियो को एक किस्म से आग की तरह पूरे देश में फैला दीजिए। हमारे सप्लायरों के फ़ोन जो मैं आपको नंबर आपको दे रहा हूँ उन पे इतने बजने चाहिए कि एक एक किसान, एक एक डॉक्टर जो है अपना सिलेंडर उठाए और उन डिस्ट्रीब्यूटरों के घर पहुंच जाए जिनके पास हमारा सीमन जाता है। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में इस, इनका सीमन आप लगाइए और जल्दी से जल्दी जब ये बुल प्रोजनी टेस्टेड होंगे, ज़्यादा संख्या में लगेंगे तो ज़्यादा कटड़ियाँ आएंगी, जल्दी प्रोजनी टेस्टेड होंगे और एक किसान को इनका फ़ायदा मिलेगा। तो एचएसबी से ये वीडियो लेके आए जी, कैसा लगा वीडियो कमेंट्स करके ज़रूर बताना। और वीडियो को फिर मैं कहूँगा बड़ा इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, सारी जगह ज़रूर शेयर करें। नमस्कार।